Hey guys, welcome back. तो ये एक BREAKING update है, india का crypto currency एक्सचेंज WazirX के ऊपर एक काफी बड़ा हैक हो चुका है। हैक हुआ है अप्रॉक्सीमेटली 230 मिलियन डॉलर्स का, जो ऑलमोस्ट WazirX की टोटल होल्डिंग है उसका अप्रॉक्सीमेटली 50% अमाउंट बन जाता है, जो काफी बड़ा एक कंसर्न है। एंड अगर यहाँ पर ये जो अमाउंट हैक हुआ है उसको नहीं रिकवर किया जाता है या कुछ कंटिजेंसी प्लान नहीं है तो WazirX exchange के लिए और उनके यूजर्स के लिए काफी बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है। अगर आप देखेंगे अभी से कुछ घंटे पहले यहाँ पर ऑन चेन एनालिटिक्स जो मॉनिटर करते रहते हैं एक्सचेंजेस के वॉलेट्स, उन्होंने नोटिस किया कि यहाँ पर WazirX का इथेरियम मल्टीसिग वॉलेट में से अबनॉर्मल विड्रॉल्स हो रहे हैं। अबनॉर्मल विड्रॉल जो रहे थे वो यहाँ पर रिपोर्ट भी करे कॉइन टेलीग्राफ ने, जहां पर उन्होंने बताया 234 million dollars worth of crypto जो है यहाँ पर मूव हुए हैं टोर्नाडो कैश से फंड हो रहा है। That means कि ये बंदा जो है उसको जिसने भी हैक किया, एक्सप्लॉइट किया, वो काफी, अम, मतलब ही नोज अबाउट डीफाई, कैसे अनोनिमसली चीज़ों को सेल किया जाए एक्सप्लॉइट करके। <clears throat> अब ये 234 मिलियन डॉलर्स वर्थ ऑफ जो अमाउंट है यहाँ पर चोरी हुआ है, एंड इसी को लेके आप देख भी सकते हैं मेजरली यहाँ पर bitcoin नहीं, इथीरियम और इथीरियम के जो टोकन्स हैं वो चोरी हुए हैं, क्योंकि इथीरियम का इनका मल्टीसिग वॉलेट जो है यहाँ पर हैक हुआ था, जिसके अंदर सारे के सारे यहाँ पर ये टोकन्स हैं। एंड उसके अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे, जब ये रिपोर्ट आई उसके बाद यहाँ पर WazirX ने भी ट्वीट पब्लिश किया, उन्होंने बोला we are aware कि हमारा एक जो मल्टीसिग वॉलेट है वो यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज हुआ है, हमारी टीम उसको इन्वेस्टिगेट कर रही है, तब तक के लिए आईएनआर और crypto विड्रॉल जो है वो हम पॉज यहाँ पर करें। यूजुअली एक्सचेंजेस स्टेप लेते हैं जब भी कोई एक्सप्लॉइट या हैक उनके एक्सचेंज के ऊपर होता है, और पॉज ही रखते हैं जब तक यहाँ पर वो जो पूरा केस है वो सॉल्व यहाँ पर नहीं कर लेते। तो अभी के लिए अगर आप यूजर हैं WazirX के तो आईएनआर और crypto विड्रॉल जो है वो आप एक्सचेंज के ऊपर नहीं कर पाएंगे जब तक कि इन्वेस्टिगेशन को कंप्लीट नहीं करते हैं। अब यहाँ पर ये जो अमाउंट है 234 मिलियन डॉलर्स, ये बहुत, बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकता है WazirX exchange के लिए अगर यहाँ पर इन्होंने उसको रिकवर नहीं किया। क्यों? क्योंकि अगर आप देखेंगे एक्सचेंजेस प्रूफ ऑफ रिजर्व की रिपोर्ट को पब्लिश करते हैं, जहां पर बेसिकली वो बताते हैं कितने crypto होल्डिंग वो एक्सचेंज के ऊपर रखते हैं। अब ये चीज अगर आप देखेंगे यहाँ पर ट्वेल्थ ऑफ जून को WazirX ने अपनी प्रूफ ऑफ रिजर्व की रिपोर्ट पब्लिश करी थी 2024 की, जहां पर एज ऑफ 10 जून उनका ये बोलना था WazirX impressive 4,203 crore Indian rupees में, साथ में अगर आप डॉलर्स में देखेंगे 503 million dollar worth of crypto. So 4,203 crore, that means 503 million dollars worth of crypto total holding थी पूरे एक्सचेंज के ऊपर। अब टोटल होल्डिंग थी 503 million dollars worth of crypto, उसमें से आधे यहां पर चोरी हो गए ऑलमोस्ट। ये तो अभी का अमाउंट है, आने वाले टाइम पे ये चेंज भी हो सकता है एज the situation progresses. तो टू मतलब 50% यहाँ पर चोरी हो गया तो बहुत बड़ा अमाउंट मिल जाता है। अगर 5% होता, 10% होता तो फिर भी सिचुएशन डिफरेंट होती है। जैसे Binance भी, मतलब ऐसा नहीं है एक्सचेंजेस हैक नहीं होते, Binance भी हैक हुआ था एक टाइम पे, लेकिन उनका जो परसेंटेज था जो चोरी हुआ था वो इतना बड़ा नहीं था, तो उन्होंने पे बैक कर दिया। लेकिन किसी एक्सचेंज के लिए 50% अमाउंट चोरी होना बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाता है। मतलब अगर वो 50% रिकवर नहीं किया इन्होंने ये हैकर ने जो चोरी की है अगर वो रिकवर नहीं होते हैं तो कैसे ये फंड वो लेके आएंगे, लोगों को कैसे रिफंड करेंगे, बहुत बड़ा क्वेश्चन बन जाता है। अब होपफुली यहाँ पर जो पॉजिटिव हम यही होप कर सकते हैं, हैकर थोड़ा सा बेवकूफ़ हो, वो इंटरनेशनल एक्सचेंजेस पे या सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पे crypto को ट्रांसफर कर दे तो वहां पर फ्रीज होके वो रिकवर हो सकते हैं। लेकिन जिस तरह से इतने हैक्स हमने देखे हैं आज के डेट में, हैकर भी काफ़ी अवेयर हैं। एंड क्योंकि ये जो हैक भी हुआ है ये उनके मल्टीसिग वॉलेट पे, मल्टीसिग हॉट वॉलेट जो है इथीरियम का, उस पर हुआ है टोर्नाडो कैश को यूज़ करके। तो प्रॉब्ली ये इंसान जो है, हैकर जो है, अवेयर है कैसे डीफाई प्रोटोकॉल पे मिक्सर्स को यूज़ करके डंप किया जा सकता है। तो प्रॉब्ली वो भी अगर वो कोशिश है तो कर सकते हैं, अगर वो किया तो प्रॉब्लम बन सकती है। तो यहाँ पर अब WazirX के लिए काफ़ी टफ सिचुएशन आ गई है, जहाँ पर उनके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पर ये जो फंड्स चोरी हुए हैं इसको रिकवर करना, किसी भी तरह से रिकवर नहीं होते तो फाइंड आउट करना किसने चोरी किए हैं। क्योंकि अगर आप देखोगे बड़ा क्वेश्चन ये बन जाता है, मल्टी सिग इथीरियम वॉलेट से चोरी हुए हैं या एक्सप्लॉइट हुए हैं। नॉर्मल वॉलेट क्या होता है? नॉर्मल वॉलेट क्या होता है कि जैसे मेरा मेटामास्क का वॉलेट हो गया, Hardware Wallet हो गया, तो मैं उसके अंदर अगर कल को मेरे को विड्रॉ करना है, मैं साइन करूंगा अपने प्राइवेट की से और विड्रॉ यहां पर करूंगा, राइट। अब मल्टीसिग वॉलेट में क्या होता है, मल्टीसिग में एक इंसान जो होता है विड्रॉ यहाँ पर नहीं कर सकता, उसमें मल्टीपल लोग होते हैं। जैसे तीन लोग हो गए, तीन लोग में से दो लोग साइन करेंगे तभी विड्रॉल हो पाएगा, तीन में से तीन साइन करेंगे तभी विड्रॉल होगा। कई बार पांच लोग भी रखते हैं कि पांच में से तीन करेंगे या चार करेंगे तभी विड्रॉ होगा। तो कभी भी वॉलेट में से विड्रॉ करना है तो एक बंदा विड्रॉ नहीं कर सकता, मल्टीपल लोग चाहिए, दो या तीन लोग यहाँ पर चाहिए, तभी वो विड्रॉल हो सकता है। तो WazirX का यहाँ पर इथीरियम का मल्टीसिग हॉट वॉलेट था, मतलब मल्टीपल लोग साइन करते तभी विड्रॉल हो सकता, उसके ऊपर ये एक्सप्लॉइट होना, उसके ऊपर ये सिक्योरिटी ब्रीच होना, ये काफी बड़ा क्वेश्चन बन जाता है कि ये पॉसिबल कैसे हुआ। होपफुली जब यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन होगी तो ये बताएंगे किस तरह से ये हुआ, क्या सिक्योरिटी लैप्स इनकी तरफ से हुआ, और सबसे इंपॉर्टेंट ये क्या ये फंड्स को रिकवर कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं, क्योंकि 503 मिलियन यूएसडीटी की crypto की इनकी टोटल होल्डिंग थी, उसमें से 50% चोरी हो गए हैं, तो वो बहुत बड़ा अमाउंट है। उसमें से बाकी भी जो बचे हैं आप देखेंगे bitcoin क्योंकि चोरी नहीं हुआ, इथीरियम वॉलेट विड्रॉल होता तो 100 मिलियन bitcoin ये होल्ड करते हैं, तो वो थोड़े से यहाँ पर बच गए, लेकिन फिर बाकी और दूसरे crypto यहाँ पर होंगे। लेकिन एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि अगर <coughs> 230 मिलियन crypto चोरी हुए हैं 503 में से, मतलब 50% उनके एक हॉट वॉलेट में ही थे। मतलब यूजुअली होता है exchanges different different hot wallets रखते हैं और उसके अलग अलग सिक्योरिटी कीज वगैरह सारी चीज़ें होती हैं ताकि सिक्योरिटी रहे, मतलब डिस्ट्रीब्यूट करके रखते हैं। क्या उन्होंने सारे एक ही वॉलेट में रखे हुए थे 250 की, मतलब ये हो जाए तो वो भी एक बहुत बड़ा मिस है अगर उन्होंने इस तरह से मैनेज कर रखा था कि एक ही वॉलेट में यहाँ पर रखा है। बट एनीवेज अभी हम प्रिज्यूम ही कर सकते हैं क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। As a user I know it's a concerning situation, क्योंकि अगर आप crypto होल्डिंग रखते थे यहाँ पर एक्सचेंज के ऊपर तो अभी देखना जरूरी है। अगर देखो WazirX ने रिकवर कर लिया या कोई कंटीजेंसी प्लान हो लोगों को पैसे रिफंड करने के लिए तो फिर भी ठीक है, क्योंकि अगर वो नहीं हुआ तो WazirX exchange के लिए बहुत बड़ा बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है यूजर्स के लिए भी, क्योंकि हैक ऐसा नहीं है एक्सचेंजेस पे होते नहीं है, होते हैं। और यही हमेशा बोलते हैं कि मतलब एक्सचेंजेस पे आप ट्रेडिंग के लिए फंड रखो, पूरा अमाउंट कभी भी यहाँ पर नहीं रखो। देखो Binance जैसा एक्सचेंज भी हैक हुआ है, बाकी एक्सचेंजेस भी यहाँ पर हैक हुआ है, लेकिन मैटर करता है कितना अमाउंट चोरी हुआ है। WazirX के बीच में 50% अमाउंट जो है होल्डिंग का वो चोरी हो गया, तो अब वो इंपॉर्टेंट रहेगा किस तरह से वो यहाँ पर रिकवर करते हैं। और आज की डेट में भी जैसे देखो मैं गाइस हमेशा बोलता हूँ crypto के अंदर हमेशा एक सेइंग है जो आप हमेशा सुनते होगे, not your keys not your crypto, not your keys not your bitcoin. और ये हमेशा बार बार हम बोलते रहते हैं, बार बार रिमाइंड करते हैं कि एक्सचेंजेस पे वही फंड रखो जो आपको ट्रेड करने के लिए रखने हैं। बड़े अमाउंट अगर आपको रखने हैं तो वो अपने आप Hardware Wallet में रखो। आज की डेट में तो ट्रेडिंग वैसे आप डीफाई प्लेटफॉर्म पे भी कर सकते हो अपने Hardware Wallet को कनेक्ट करके, तो Hardware Wallet पे रखो, क्योंकि अगर आपको अपने पैसे की सिक्योरिटी चाहिए तो आपको खुद को सिक्योरिटी यहाँ पर रखनी पड़ेगी। Hardware Wallet पाँच से छह, दस हजार, बारह हजार का आ जाएगा, लेकिन आपका जो इतना बड़ा अमाउंट है वो कम से कम सिक्योर यहाँ पर आएगा, आप खुद उसको कंट्रोल करोगे। एक्सचेंज पे रखोगे तो जब तक एक्सचेंज चल रहा है सही है, WazirX जैसा केस हो गया तो फिर क्या, आप क्या सिचुएशन होगी। तो इसलिए प्लीज ये सिक्योरिटी जो है आप इसको सीरियसली लीजिए। पाँच दस पंद्रह हजार का खर्चा करना पड़ेगा आपको एक बार का, लेकिन एटलीस्ट चैन की नींद आप सो सकते हो कि यार मेरे crypto जो है मेरे Hardware Wallet में, ऐसे एक्सचेंज में नहीं है कि सुबह उठूं पता चला हैक यहाँ पर हो गया, राइट। एंड ये हैक जो है ना, देखो किसी भी एक्सचेंज के साथ हो सकता है, Binance के साथ हुआ है आज की डेट में, WazirX के साथ हो गया, कल को किसी और के साथ भी हो सकता है। कोई भी एक्सचेंज आज की डेट में हंड्रेड परसेंट आप उसको ट्रस्ट नहीं कर सकते कि वो सिक्योर है। जब तक दिन बान अच्छे हैं तब तक अच्छा है, जब तक गाड़ी सही चल रही है चल रही है, एक दिन कुछ दिन खराब हुआ तो उसी दिन एक्सीडेंट यहाँ पर हो जाएगा। लेकिन जब वो एक्सीडेंट होगा वहां पर आपके लिए सीट बेल्ट पहननी जरूरी है, और वही सीट बेल्ट आपकी Hardware Wallet बन जाती है। तो गाड़ी में भी बिना सीट बेल्ट के अभी आप बैठे हुए हो, अगर आपके पास Hardware Wallet नहीं है, सीट बेल्ट लगा लो, Hardware Wallet रख लो और उसी में अपने मेजर जो crypto होल्डिंग है ना यहाँ पर आप रखो। अब Hardware Wallet बाय कहाँ पर करने हैं तो उसके लिए आप ईथर बिट के ऊपर बाय कर सकते हैं। ईथर बिट अगर आप देखेंगे वन ऑफ the oldest है, मतलब यही अभी एक ऑथराइज्ड सर्विस प्रोवाइडर जो यहाँ पर Hardware Wallet के रीसेलर है, इनकी डील्स वगैरह, और काफी टाइम से वर्क कर रहे हैं। आप bitcoin होल्ड करना है कोल्ड कार्ड ले लो, बाकी crypto और bitcoin होल्ड करने तो ट्रेजर और लेजर को यहाँ पर आप देख सकते हो। एंड हमारे साथ पार्टनर भी हैं तो फाइव परसेंट डिस्काउंट मिलेगा अगर आप हमारे लिंक को यूज करते हो। लेकिन गाइस प्लीज अगर crypto में बड़ी होल्डिंग रखते हैं, ये पाँच दस सोलह हज़ार दस बारह हज़ार के चक्कर में अपनी पूरी होल्डिंग रिस्क पे मत डालो कि आप उसको सॉफ्ट वॉलेट पे रख रहे हो या फिर अपने एक्सचेंज के ऊपर रख रहे हो। अपने crypto की खुद आप अगर ध्यान नहीं रखोगे तो दूसरा भी यहाँ पर नहीं रहेगा। तो Hardware Wallet डेफिनेटली आप यहाँ पर ले लेना। बाकी अब let's see चीज़ें जो है किस तरह से यहाँ पर अनफोल्ड होती हैं, क्या पैसे रिकवर होते हैं crypto यहाँ पर नहीं होते तो क्या कंटिजेंसी प्लान है और ये सिक्योरिटी ब्रीच कैसे हुआ, इसको लेकर जो भी news आती है हम पब्लिश करेंगे चैनल के ऊपर भी, Twitter Telegram पे भी फॉलो कर लीजिए, उनके लिंक नीचे मिल जाएंगे, वहां पर भी आपको update रखने की कोशिश करेंगे। बाकी आपके जो भी व्यू पॉइंट्स हैं आप नीचे कमेंट्स में डाल के जरूर बताना। अब यहीं पर नेक्स्ट मूविंग ऑन थोड़ा सा bitcoin का update भी देख लेते हैं, जहां पर करंटली अगर हम बात करें bitcoin sixty four thousand dollars पर ट्रेड कर रहा है। एंड प्रीवियसली हमने बात करी कि दो इंपॉर्टेंट लेवल्स है, support wise fifty nine thousand dollars to sixty thousand dollars जो कि price आती है हमको देखना है, ये होल्ड यहाँ पर करे। एंड रेजिस्टेंस वाइज sixty five thousand dollars का एरिया जो इंपॉर्टेंट बन जाता है। क्यों? क्योंकि वहां पर हमारा ट्वेंटी वीकली मूविंग एवरेज है, जो आप देख सकते हो करंटली यहाँ पर टेस्ट भी है और यहीं पर price जो है वो रिजेक्ट हो रही है। और ये मूविंग एवरेज अभी इंपॉर्टेंट रहेगा रेजिस्टेंस वाइज, क्योंकि अगर हमको ऊपर ब्रेक करना है ना तो यहाँ पर क्या हमको डेली में ऊपर नहीं आना। जैसे अगर आप देखोगे price यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी सिक्स थाउजेंड डॉलर्स तक भी चली गई थी और अब ये मूविंग एवरेज sixty five thousand four hundred पे है, थोड़ा ऊपर भी चला जाएगा आने वाले दिनों पे। डेली पे कितना ऊपर जाए वो मैटर नहीं करता, हमको वीकली कैंडल जो है ना वो ऐसे क्लोजिंग चाहिए, मतलब कैंडल ऐसे ऊपर बननी चाहिए इस मूविंग एवरेज के ऊपर, तब वो वैलिड होगा, क्योंकि ये वीकली का मूविंग एवरेज है और वीकली टाइम फ्रेम के अंदर हम देख रहे हैं, राइट। तो उस अकॉर्डिंग अभी भी यहाँ पर price वाइज जब तक ये वीकली क्लोजिंग इसके ऊपर नहीं होती तो ये रेजिस्टेंस पॉइंट बना रहेगा 65,500 65,500 dollars to be precise अभी। एंड करेक्शन वाइज अगर आप, हम आते हैं तो 59 टू 60 जो है ये हमारा सपोर्ट एरिया रहेगा जो होल्ड करे। अगर नहीं करता है तो 56 का एरिया रहेगा जैसा हमने बात करी। तो कल का कल का जो टीए था उस अकॉर्डिंग बस यही है, बस I wanted to give you update about this 20 moving average जो कई लोग पूछ रहे थे कि 65 पहुंच गए, 65 पहुंच गए, क्या सिचुएशन चेंज हुई है कि नहीं हुई है, तो अभी तक चेंज नहीं हुई है, हम उसके नीचे ही अभी मूविंग एवरेज के नीचे यहाँ पर। फंडिंग रेट में थोड़े से चेंजेस आए जहाँ पर अब थोड़ी सी नेगेटिव टर्न हो रही है और हम 65 पे आ गए, फिर भी इतनी ओवरली बुलिश नहीं है, तो थोड़ा सा शो करती है सेंटिमेंट थोड़ा नेगेटिव टर्न हो रहा है कि यार नीचे जाने वाले नीचे आने वाले, which is always good for the market. अब यहीं पर नेक्स्ट मूविंग ऑन गाइस हम बात करने वाले हैं नोवॉन्स के बारे में, जो <clears throat> crypto india के साथ पार्टनर भी हैं। एंड Noones अगर आपको नहीं पता है तो ये पी टू पी प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर अगर आपको जैसे crypto बाय करना है, आपको पी टू पी यूज करना है, तो नोवॉन्स के ऊपर आप I N R के थ्रू पी टू पी ट्रेडिंग यहाँ पर कर सकते हैं। आप crypto को बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। करंटली ये bitcoin, टेथर, यूएसडीटी इन तीनों कॉइन्स को यहाँ पर सपोर्ट करते हैं, यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं। uh, जैसे लेकिन आप ये ध्यान रखिएगा यहाँ पर जब भी अगर आपको बाय करना है तो यहाँ पर आप फीडबैक स्कोर जो है वो हमेशा चेक करिएगा जिस भी यूजर के साथ आप ट्रेड कर रहे हो। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो फीडबैक स्कोर स्कोर करने का स्कोर चेक करने का तरीका ये है कि यूजुअली आपको देखना है कि जो ट्रेडर है उसने कितनी ट्रेड करी। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो 2199 ट्रेड करी हुई है, वेरीफाइड है, 100% यहाँ पर अच्छा फीडबैक है। तो इससे आइडिया मिल जाता है कि यार ये ट्रेडर जो है बदमाशी यहाँ पर नहीं करेगा क्योंकि इतना अच्छा फीडबैक स्कोर है, मतलब रिस्क तो हमेशा रहता है लेकिन स्टिल तो उस तरह से आप आइडेंटिफाई करके यहाँ पर अगर आपको ट्रेड करनी है वैसे आप कर सकते हैं। बस ये आप ध्यान रखिएगा पी टू पी में एट टाइम्स लोग बहुत गलती करते हैं कि फीडबैक स्कोर और ये वेरीफाइड वगैरह नहीं देखते, वो देखते हैं यहाँ पर कि कितनी कम रेट दे रहा है और उस कम रेट वाले से ट्रेड कर लेते हैं और वहीं पर प्रॉब्लम में फंस जाते हैं क्योंकि कम रेट वाला जो होता है कम रेट इसलिए दे रहा होता है क्योंकि उसको देने ही नहीं होते हैं आपको crypto या फिर जो भी पैसे हैं। तो ये आप यहाँ पर चेक कर लेना एंड वेरीफाई कर लेना। तो अगर आपको यहाँ पर नोवंस का पी टू पी प्लेटफॉर्म चेक करना है तो उसको आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो, इसका लिंक नीचे मिल जाएगा। एंड नोवंस को लेके हम यहाँ पर क्योंकि पार्टनर है हम गिव अवे भी करते हैं। प्रीवियसली हमने 250 डॉलर्स का गिव अवे किया था जिसमें से 50 डॉलर्स ईच पांच विनर्स को दिए थे। उसके बाद हमने लास्ट वीक भी अनाउंस किया था कि फिर से एक गिव अवे हम करने वाले हैं जिसके जो विनर्स हैं वो मैं अनाउंस करने वाला हूँ, आज शाम तक अनाउंस करूंगा Twitter के ऊपर। तो Twitter पे नहीं फॉलो किया है फॉलो कर लेना, नीचे लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, और भी गिव अवेज वहाँ पर आने वाले हैं तो डेफिनेटली ज्वाइन कर लेना, जो सिर्फ Twitter पे होंगे तो वहाँ पर आप आ जाना। Telegram पे भी ज्वाइन कर सकते हो, वैसे वहाँ पर हम लिंक पोस्ट करते हैं Twitter का जो भी होता है, तो उसका भी मैं अनाउंस यहाँ पर करूंगा। और आज का जो वीडियो है उसके अंदर भी हम हंड्रेड डॉलर्स का गिव अवे जो है वो करेंगे। ये पूरे जो अमाउंट दिख रहे हैं ना आपको यहाँ पाँच सौ डॉलर, ये पूरे गिव अवे ही करने वाले हैं इन दी एंड इवेंचुअली हम। तो यहाँ पर जो हंड्रेड डॉलर्स हैं वो हंड्रेड डॉलर्स अब हम यहाँ पर चार लोग जो हैं, चार लोगों को यहाँ पर ट्वेंटी फाइव डॉलर्स ईच जो है वो गिव अवे करेंगे। उसके लिए स्टेप क्या है, बस स्टेप ये कि नोवंस का जो प्लेटफॉर्म है इसके ऊपर आपको रजिस्टर करना है। हमारा जो लिंक है वो नीचे आपको मिल जाएगा, जैसे आप ये देख सकते हो। तो इस लिंक पे क्लिक करके अपना अकाउंट जो है आप बना सकते हो। बनाने के बाद अपना आईडी जो है कमेंट के नीचे आपको यहाँ पर कमेंट मतलब इस वीडियो के नीचे कमेंट में आपको डाल देना है। Twitter और Telegram जो यहाँ पर फॉलो कर लेना, चैनल पे सब्सक्राइब कर लेना। एंड कमेंट में जब आप आईडी डाल रहे हो तो बेटर ये रहेगा कि आईडी के साथ आप इस प्लेटफॉर्म को देखो चेक करो और फीडबैक दो। फीडबैक क्या है, अच्छा है नहीं है, क्या चीज़ मिसिंग है, क्या चीज़ फिक्स करनी चाहिए। डजेंट मैटर कि अच्छा फीडबैक ही देना कि तारीफ करनी हो भाई बहुत बढ़िया, नहीं, ऑनेस्ट फीडबैक कि ऑनेस्ट फीडबैक प्लेटफॉर्म पे क्या चीज़ अच्छी है, क्या चीज़ नहीं है, क्या इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे बेटर बन सकता है, वो आप देना ताकि हम टीम को पास ऑन यहाँ पर कर पाए। तो वो फीडबैक दोगे तो और ज़्यादा चांसेस जो है आपके सेलेक्ट होने के यहाँ पर हो जाएंगे। तो इस गिव अवे के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हो। बाकी नोवंस का जो प्लेटफॉर्म है ये चेक कर लेना। बाकी गिव अवे के जो अनाउंस करेंगे हम विनर्स, उसके लिए Twitter पे आ जाना, फॉलो कर लेना यहाँ पे मेरे को, वहां पर हम शेयर आपके साथ कर देंगे। तो गाइज आज की वीडियो में ओवरऑल <clears throat> तो गाइज आज की वीडियो में ओवरऑल यही update है यहाँ पर WazirX को लेके, bitcoin को लेके, नोवंस प्लेटफॉर्म के बारे में हमने आज के वीडियो के अंदर बात करी। बाकी लेट्स सी पूरी सिचुएशन जो है किस तरह से यहाँ पर अनफोल्ड होती है। कंसर्निंग सिचुएशन है अभी, looking at how things are with crypto in India, but let's see how it unfolds. बाकी आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा गाइस, कुछ नया सीखने को मिला, do like, do subscribe, because that's the only thing that keeps us updated. जैसे अभी ये WazirX की news आई, फटाफट आप लोगों के लिए वीडियो बनाया ताकि पैनिक में I know आप लोग हो तो आप लोगों को update जो है यहाँ पर मिल जाए। तो आपके लाइक जो होते हैं काफ़ी मोटिवेटेड यहाँ पर रखते हैं। बाकी जो भी व्यू पॉइंट्स हैं bitcoin को लेके या फिर यहाँ पर WazirX को लेके, आप प्लीज़ कमेंट्स में डाल के जरूर बताना। बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye and take care, see you guys, bye bye.